दोस्तों, ये वीडियो जो है, ये वीडियो मैं आ, मैं एक मुद्दे पर बनाना चाहता हूँ। ये मुद्दा जो है, ये Ujjain Rape Case आपने सबने सुना होगा। दोस्तों, Ujjain Rape Case में आपने ये सुना कि एक बच्ची थी, छोटी बच्ची, उसको एक भरत सोनी नाम का ऑटो ड्राइवर अपनी गाड़ी में बैठाता है, उसका रेप करता है और फिर उसे छोड़ देता है सड़क पर खून से लथपथ। दोस्तों, रेप एक मुद्दा है, ये बात मैं अच्छे तरीके से जानता हूँ, आप भी बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। बहुत यहाँ पर तो एक प्रमाणित डेटा ये है कि आठ मिनट में, हर आठ मिनट में भारत में एक रेप होता है। अब बात ये नहीं है, बात जो मैं इस रेप, इस पर्टिकुलर रेप केस के कॉन्टेक्स्ट में करना चाहता हूँ वो ये कि सारी पॉलिटिक्स को हटा दिया जाए। ये बीजेपी, ये कांग्रेस और ये जितनी भी आप और जितनी भी ये पार्टीज, मैं इनकी बात ही नहीं करता, मैं पॉलिटिकल पार्टीज़ की बात ही नहीं करता, मैं पॉलिटिक्स की बात ही नहीं करता। बात जो मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो बच्ची खून से लथपथ, हाफ नेकेड सड़क पर जा रही है, घर टू हर घर पे जाकर वो मदद मांग रही है, पर उसे किसी भी तरह की कोई मदद नहीं की जाती, किसी भी तरह की कोई मदद नहीं। जिस भी वो घर में गई, सबने उसे धुतकार दिया, बोला आगे जाओ। वो देख रहे हैं कि उसकी स्थिति नाजुक है, वो हाफ नेकेड है, उसे ब्लीडिंग हो रही है, खून निकल रहा है, वो बच्ची, बच्ची गड़गड़ा रही है, पर इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अब दोस्तों, यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे को ब्लेम ठोक रही हैं कि ये इनकी गलती है, ये इनकी गलती है। मैं तो पॉलिटिक्स की बात ही नहीं करता, मैं सिर्फ एक छोटी सी नैतिकता की बात करता हूँ कि क्या लोगों को ये इतनी समझ नहीं होनी चाहिए थी कि वो उस बच्ची की तुरंत मदद करते? क्या उनके अंदर इतनी मान, मानवीय जो फीलिंग्स होती हैं वो नहीं है कि एक बच्ची जो खून से लथपथ मेरे सामने खड़ी है, मुझे उसकी मदद इमीडिएट बेसिस पर करनी चाहिए? अगर नहीं कर सकते थे तो पुलिस को कॉल करनी चाहिए थी। क्या उनके अंदर इतनी भी मानवीय संवेदनाएं नहीं थी? आप कैसे बच्चियों की पूजा करते हो नवरात्र में? आप उन्हें बुलाकर भोजन कराते हो, आप मंदिरों में जाते हो, माता रानी के दर्शन करते हो, नारियल चढ़ाते हो, आप बड़ी-बड़ी वीरांगनाओं की बातें करते हो, आप लेकिन आप एक छोटे से स्टेप को नहीं ले पाए जब वो खून से लथपथ बच्ची आपके सामने थी, आपने उनकी मदद नहीं की। अब आपको लगता है कि आपकी कोई भी पूजा या आपका कोई भी पाठ आपका सिद्ध होगा या आपको उसका कोई आशीर्वाद या कोई फल मिलेगा?
अब आप सजा के लिए तैयार रहो, जो आपको यहाँ तो मिलेगी और आगे भी मिलेगी। अभी आप ये सब बातों पर कोई यकीन तो करते नहीं, कुछ मानते नहीं, आप सिर्फ़ ढकोसले की जीवन जी रहे हो। सिर्फ़ और सिर्फ़ ढकोसले का और सिर्फ़ और सिर्फ़ स्क्रीन पे पीछे बैठ के फालतू बातों करने का, बस। लेकिन जब आपके सामने एक अपॉर्चुनिटी थी किसी की मदद करने की, तब आपने मदद नहीं की। आपने पूरे के पूरे भारतवर्ष को सिर्फ़ उन लोगों ने जिसे धुतकारा, शर्मसार कर दिया है आज। हम तो वो देश रहे हैं जहाँ पर जितनी इज़्ज़त और जिस तरह से बच्चियाँ पूजी जाती हैं वैसा और किसी देश में नहीं है। लेकिन आज आपने ये साबित कर दिया कि सिर्फ़ और सिर्फ़ हम बोल रहे हैं और हम ज़मीन पर कुछ भी नहीं कर रहे हैं। वहाँ के पुलिस ने अब ये साफ़ कह दिया है कि उन लोगों के खिलाफ भी एक्शन लिया जाएगा जिन्होंने ये किया, जिन्होंने ये किया और जिन्होंने उसे धुतकारा, उनके खिलाफ भी एक्शन लिया जाएगा। भरत सोनी जो ऑटो ड्राइवर था, उसके खिलाफ तो विभिन्न धाराओं में केस दर्ज हो चुके हैं, उसका जीवन तो अब खत्म है। लेकिन जिन्होंने उस बच्ची को धुतकारा वो सबसे बड़े दोषी हैं, उन्हें भी उतना ही वैसी ही सजा मिलनी चाहिए और उन्हें भी भागवतिक पाप भी वैसा ही लगेगा जो कि उस अक्यूज्ड को लगा है। मेरी सभी देशवासियों से सिर्फ़ इतनी इतनी सी विनती है कि यार कुछ नहीं कर सकते तुम, तुमसे पूजा पाठ नहीं हो रहा, तुमसे कोई ग्रंथ नहीं पढ़ा जा रहा, तुमसे किसी कोई गुरु नहीं बनाया जा रहा, तुम कुछ मत करो यार। लेकिन कभी कभी कोई ऐसा मौका तुम्हारे सामने आए, वाक्य तुम्हारे सामने आए जिसमें सामने वाला तड़प रहा हो, बेचैन हो, उसकी स्थिति खराब हो, प्लीज़ उसकी मदद करो, प्लीज़ उसकी मदद करो। जय श्री राधा।